गुप्चरो ने बताया कि खबर एक दमपक की है सिर्फ तीन दिनों के भीतर पडोसी राजे अपने विशाल सेना के साथ हम पर हमला कर देगा और उनकी सेना इतनी बड़ी है कि उनका सामना करना बहुत मुश्किल है राजा बेहत चिंचित हो गया परेशान हो गया राजा के चतुर मंत्री ने कहा अब जब जान पर बात आ गई है तो इसका एक मातर उपाए है कि हमें आज ही अभी ही इसी वक्ती पडोसी राजे पर हमला कर देना चाहिए मंत्री जी हमारी सेना बहुत छोटी है हम उनका मुकाबला कैसे कर पाएंगे मंत्री बोला पडोसी राज्य अभी युद्ध के लिए तयार नहीं है अभी उस राज्य पर हमला कर दे तो संभल नहीं पाएंगे और हमारे जितने की कुछ तो संभावना बनेगी वैसे भी हम पर हमला होने वाला है वो इतनी विशाल सेना है हम युँ ही मरने वाले है वो वैसे भी हमें तीन दिन बाद मारने वाले है तो क्यों ना कुछ न करने से हम ये कर सकते है राजा को बात थोड़ी अच्छी लग गई उसने तुरंट अपनी सेना को तयार होने का आदेश दिया और उस राज्य के नागरिक भी सेना के साथ जुड़कर युद्ध में चले गए पढोसी राज्य जो था वहा तक पहुंचने से पहले एक पुल पार करना होता था एक पुल था तो जैसे ही वो सेना पुल पार करके उस राज्य में घुस गए तो राजा ने कहा हम अपने पढोसी राज्य में घुस चुके है ये जो पुल है इस पुल को जला दो और जलाने के बाद सेना को बोल दिया हमारे पास में अब और कोई आप्शन नहीं सिवाए लड़ने के अब हम या तो लड़के जितले या फिर हम यहाँ पर मर जाए। तो संभावना बढ़ जाती है उसमें काम्याब होने की हर काम्याब इंसान का एक वक्त आता है जब उसको लगता है कि अब अगर मैंने कुछ नहीं किया तो बरबाद हो जाओंगा और वो कर लेता है